Hello viewers welcome to my channel ANGEL GABRIEL TAROTS and this video made for Rashmi Desai. बहुत सारे फैंस जानना चाह रहे हैं कि Rashmi Desai का 2023 कैसा जाएगा, अगला साल इनके लिए क्या मैसेज कर रहा है। मैं अपनी डिवाइन एनर्जी से, से रिक्वेस्ट करूँगी कि प्लीज़ मुझे बताएँ कि Rashmi Desai जो कि एक बहुत ही अच्छी एक एक्ट्रेस हैं फिल्म इंडस्ट्री में, तो हम सभी उनको जानते हैं, तो उनका 2023 कैसा जा रहा है इस बार। अगला साल जो है इनका एक नई शुरुआत होगी इनके आ, इनके लाइफ में। न्यू बिगनिंग का इसमें कार्ड आ, एक अच्छा कार्ड होता है और इनको कर्मा, इनको अपना नई शुरुआत तो होगी, लेकिन इनका कर्मा इस वक्त अफेक्ट कर रहा है। और अगर ये अच्छा एटीट्यूड रखती हैं अपने काम के लिए, अपनी ज़िंदगी के लिए, अपनी लाइफ के लिए, तो अच्छा अगर एटीट्यूड पॉजिटिव अगर ये चलती हैं तो इनको पॉजिटिव रिएक्शंस ही मिलेंगे। इनका यहाँ ये भी दिख रहा है कि ये अपनी किस्मत आजमाने के लिए बहुत ज़्यादा जद्दोजहद करेंगी और इमोशनल रहेंगी अपने काम को लेके स्पेशली। इनका इसमें ये भी मैसेज आ रहा है कि ये अभी हैं तो ये लव और केयरिंग बहुत ज़्यादा, लेकिन जो है कुछ चीज़ें इनकी जो है लव और केयरिंग तो है नो डाउट, लेकिन कुछ चीज़ें जो हैं वो जो इनके माइंड में चल रही हैं वो शायद पूरी ना हो पाए, तो इसीलिए इनका नेचर हो सकता है कि थोड़ा सा जो है जो है जैसे होता है ना कि हार्श नेचर हो जाना, ये इसमें पॉसिबिलिटी दिख रही है कि कोई काम ना बनने के कारण कोई एक या दो का, काम इसमें दिखते हैं कि कोई वर्क जो है पूरा नहीं हो पाएगा, कुछ है प्रॉब्लम, तो उसकी वजह से आ, ये थोड़ा सा हो सकता है इनका नेचर में, जैसे होता है ना कि इंसान के नेचर में कुछ ना कुछ चेंजेस आने लगते हैं, ये चीज़ है। और इसमें ये भी मैसेज आ रहा है कि इनका इस वक्त आ, <clears throat> जो राहु की दृष्टि है वो इस वक्त चलेगी इनकी, कहीं ना कहीं राहु अफेक्ट कर रहा है इनके, और हालाँकि ये अपने श्रम से, अपने हार्ड वर्क से उस चीज़ को ओवरकम कर ले जाएँगी। और इसमें भी दिख रहा है कि इन्होंने जो यंग एज में प्रोग्रेस इतनी करी, वो कहीं ना कहीं जो है मैसेज हो रहा है कि नो डाउट कि पब्लिकली इनको बहुत ही आ, लोग, इन जनता, इनके फैंस जो है उनको सराखों पर रखेंगे। एक चीज़ का उनको ध्यान रखना है, कोई बीस टाइप का व्यक्ति इन पे नज़र रखे हुए हैं। और इसमें भी मैसेज है कि एक मैसेज आ रहा है इनका कि कहीं ना कहीं ये एक नई जगह अपना शादी के बाद हो सकता है ये शादी की भी प्लानिंग करें, और फिर शादी के बाद हो सकता है कि एक नई ज़िंदगी की शुरुआत करने की कोशिश करें, लेकिन वहाँ पे जाकर के भी ये जेलसी का शिकार हो सकती हैं। अगर ये सोचती हैं अपने मन में कि मुझको एक, एक नया, एक नई ज़िंदगी, नया या न्यू हाउस लेना है, मोस्ट प्रोबेबली एक न्यू हाउस लेकर के वहाँ पे अपनी सब चीज़ें मैनेज करनी है, मोस्ट प्रोबेबली ये जलनखोरी का शिकार हो जाएँगी। और इसमें आ, इसमें जो मैसेज आ रहा है कि इनका नो डाउट कि जेलसी का शिकार ये होंगी, इसमें ये भी मैसेज बहुत क्लियर है। इसे मैं और देखना चाहूँगी Rashmi Desai का कि जहाँ तक इनकी इनकी करियर की बात है, ये प्रॉस्पेरिटी तो बनी रहेगी, लेकिन इनका सेविंग्स थोड़ा सा प्रॉब्लम दिखा रहा है कि इनके जो है पैसे बहुत ज़्यादा खर्च हो जाएंगे और इनकम के स्रोत तो खुलेंगे, इसमें तो कोई डाउट नहीं है, इनकम के स्रोत तो खुलेंगे, लेकिन आ, और ये बहुत ही सोच समझ के अपॉर्चुनिटीज़ को जो है अपने लाइफ में, जैसे होता है ना कि बहुत ही सोच समझ किसी प्रोजेक्ट पे साइन करना या कोई ऐसी चीज़ पे साइन करना जहाँ पे बहुत सोचना समझना है, बहुत ही कूल माइंडेड रहेंगे उस वक्त ये। इनका यहाँ अभी मैसेज आ रहा है कि कोई जना इनकी जॉली नेचर का फ़ायदा उठाने की कोशिश करेगा और जहाँ तक हो सकता है कि वो इनकी लाइफ को बर्बाद करने की कोशिश भी कर सकता है। और यहाँ पे अफेयर का कार्ड है, that means कि अपना मतलब निकाल के चले जाना। तो आ, सब चीज़ें डैमेज ना हो, इसके लिए ज़रूरी है कि थर्ड टू थर्ड पर्सन इनकी जॉली नेचर का फ़ायदा ना उठाए, इसके लिए इनको ध्यान रखना चाहिए। और बाकी अगर मैं इनकी अगर करियर वाइज अगर से मैसेज आ रहा है कि ऐसे तो प्रोग्रेस दिखा रहा है, कॉन्फिडेंस रहेगा और इनका प्लानिंग स्ट्रेटजीज ये बनाएंगी ही बनाएंगी अगले साल तक। और थोड़ा सा ये रिजर्व रहें तो ज़्यादा अच्छा है, क्योंकि बहुत ज़रूरी है कि अपनी चीज़ों को, पर्सनल चीज़ों को ही प्रोटेक्ट करके चलें, बहुत ज़्यादा चीज़ों चीज़ों को एक्सप्लोर ना करें। ऐसे तो ठीक है पूरा साल इनकी जहाँ तक पॉसिबिलिटी है जो मुझे यहाँ दिख रही है, इनकी मैरिज ये कुछ प्लान कर सकती हैं, क्योंकि मैं इसमें आया था उसमें मैसेज, मैं इसमें और देख लेती हूँ कि इसमें क्या मैसेज आ रहा है इनके लिए अगले साल के लिए, Rashmi Desai ke liye। अगले साल ये बहुत मेहनत इन करेंगी, हार्डवर्क बहुत करेंगी कि ये अपने प्रोफेशनल लाइफ को और अच्छा करें। ये बैठने वालों में से नहीं हो सकते, इनको विन करने का भी इसमें मैसेज आ रहा है। इनको जैसे कि मैंने अभी पिछले ही उसमें कार्ड्स की रीडिंग से बताया था कि इनको कुछ ना कुछ फाइनेंशियल अपनी सेविंग्स थोड़ी सी इनकी गड़बड़ हो सकती हैं, तो उस चीज़ का ये ध्यान रखें कि हो सकता है कि इनका फाइनेंशियल जो है वो थोड़ा सा डिस्टर्ब हो सकता है, सेविंग्स जो है वो शायद ना कर पाएँ ये। और यहाँ पे भी मैसेज है कि ये आ, इनको एक गाइडेंस चाहिए किसी से, एक सीनियर कोई जना, कोई इनके फैमिली का हो या फ्रेंड सर्कल कोई ऐसा जना जो कि इनको गाइड कर सके, इनके करियर वाइज भी, इनकी प्रोफेशनल प्लस उनकी पर्सनल लाइफ भी, क्योंकि हो सकता है ये सोच समझ ना पाएँ और डिप्रेशन में चली जाएँ। तो ये ज़रूरी है कि ये किसी बड़े आ, किसी सीनियर इंसान से, एक्सपीरियंस इंसान से अगर एडवाइस लेना चाहते हैं तो बिल्कुल लें। इनको प्यार की बहुत कमी जो है वो कहीं ना कहीं रहेगी, इसमें ये भी मैसेज आ रहा है। ये थोड़ा सा अकेलापन ही महसूस कर सकती हैं और जहाँ तक मैं इनकी बात करूँ तो इनको बहुत मन है कि मैं एक, मेरी एक फैमिली हो और मुझे खूब सारा जो है फैमिली में मुझे बहुत सारा प्यार मिले। ये इनकी फीलिंग्स अगले साल की दिखा रहा है और सोचेंगे कि मेरे जो है आगे नेक्स्ट जनरेशन भी हो, प्लानिंग कर सकती हैं। अगेन यहाँ मैसेज हो रहा है इनकी मैरिज को लेकर के। अकेलेपन को दूर करने के लिए हो सकता है कि ये किसी को फाइंड आउट करने की कोशिश कर भी सकती हैं। बहुत इसमें पॉसिबिलिटीज़ दिख रही हैं अगले साल के लिए। अगेन इस कार्ड्स के थ्रू भी मैं यही मैसेज आ रहा है। नेक्स्ट जो मैसेज आ रहा है वो ये है कि आ, इनके अंदर क्षमता बहुत है। हो सकता है कि ये अपने परिवार बसाने की पूरी कोशिश करें, क्योंकि प्रोफेशनली तो अच्छा दिखा रहा है, पर्सनल प्रॉब्लम्स दिखा रहा है कि थोड़ा सा ये चीज़ रहेगी, अकेलापन महसूस होना, किसी को फाइंड आउट करने की कोशिश करना, हो सकता है कोई जना इनको मिले भी। तो इसमें ये भी मैसेज है कि आ, अगर ये किसी के साथ आ, अगर जैसे होता है ना किसी से गाइडेंस लेना, कंपेनियनशिप अगर रखती हैं तो अच्छा रहेगा। इसमें इनके लिए ये भी मैसेज आ रहा है कि <clears throat> अगेन यहाँ पे जैसे होता है ना कि अपने करियर में कहीं ना कहीं अगर ये म्यूज़िकल किसी फील्ड में अगर जाती हैं, थोड़ा सा म्यूज़िक की तरफ या अगर ऐसा कुछ है इसमें है, इसमें दिखता है तो अच्छा रहेगा इनके लिए। और जैसे होता है ना किस्मत की चाबी खुलना, तो कहीं ना कहीं हो सकता है वहीं पे कोई इनको मिल जाए, ये भी इसमें मैसेज है, हो सकता है, क्योंकि यहाँ पे मैसेज आ रहा है, बहुत क्लियर मैसेज है। मैं इसमें और देख लेती हूँ कि इनके लिए डिवाइन एनर्जीज क्या मैसेज कर रहे हैं। इनको अपने ऊपर मास्टरी करनी चाहिए, अपने ऊपर मास्टरी का इसमें मैसेज आ रहा है एंजल्स की तरफ से, और अपने लिए एक एंसेस्टर्स की तरफ से पूर्वजों की हीलिंग जो है यहाँ पे मैसेज आ रहा है। अगर इन्होंने अभी तक पितृ विसर्जन नहीं किया है तो प्लीज़ अपने एंसेस्टर्स को आ, किसी भी तरीके से मनाइए, क्योंकि उनका आशीर्वाद बहुत ज़रूरी है, तभी नई शुरुआत इनके लाइफ में हो पाएगी, तभी एक जो होता, जैसे होता है ना रिबर्थ होना और अपने आप पे मास्टरी करना, खुद ही अपनी क्वालिटीज़ को देखना, एक एक बार ये ज़रूर ये करें, क्योंकि ये ये मैसेज बहुत क्लियर है। कई बार लोग ऐसे होते हैं ना कि दूसरों को देखते हैं कंपटीशन के लिए चक्कर में, नहीं, बिल्कुल नहीं, ये अपने सेल्फ को ही बहुत ज़्यादा इम्प्रूव करें और सेल्फ मास्टरी करें, खुद ही सुधार करके खुद ही मास्टरी करें तो बहुत अच्छा होगा। सेल्फ स्टडीज़ करें या सेल्फ अपनी प्रैक्टिस करें, और एंसेस्टर्स की हीलिंग बहुत ज़रूरी है। कुछ ना कुछ जो है वो डोनेट करें अपने पूर्वजों के नाम का। अभी पूर्वज चली अब अभी कर सकते हैं क्योंकि डेट है अभी, और यहाँ पे तभी इनकी नई शुरुआत होगी। इसमें ये मोस्ट प्रोबेबली यहाँ पे दिख रहा है। तो I think the message is very clear कि इनके लिए एडवाइसेस भी हैं जो इसमें मैसेज हो रही हो रही हैं। और अगले साल क्या होगा बहुत क्लियर है अगले साल सबसे ज़्यादा प्रोमिनेंट है कि इनकी प्रोफेशनल लाइफ तो ये फाइंड आउट करेंगे कि हाँ मुझे कहीं से अपॉर्चुनिटीज़ मिल जाएँ, मिल भी जाएँगी, सक्सेसफुल भी रहेंगी, करियर इनका अच्छा दिखता है। पर्सनल लाइफ में बहुत ज़्यादा डिस्टर्बेंस हैं, जैसे कि बार बार सोचना, मिस करना, बहुत ज़्यादा अकेलापन महसूस करना, सोचते रहना कि हाँ मेरी जनरेशन आगे एक फैमिली मैनेज में करूँ, या इस तरह की चीज़ इनके माइंड में बहुत ज़्यादा ये चीज़ रहेगी, क्योंकि ये सेकंड में भी यही रीडिंग्स आ रही हैं। तो I think the message is very clear. Thank you so much, thank you so much.